सीधा सा सवाल, लिंचिंग का जन्मदाता कौन? दोबारा से सुनिए सवाल, डंके की चोट पर पूछ रहे हैं, लिंचिंग का जन्मदाता कौन? Desh Nahin Jhukne Denge में बहुत बहुत स्वागत आप सभी का। आज देश को लिंचिंग का इतिहास बताना बहुत जरूरी है, क्योंकि आज Rahul Gandhi ने कहा है कि 2014 से पहले लिंचिंग शब्द सुनने में नहीं आता था, तो जानना बहुत जरूरी है इतिहास, ध्यान से सुनिएगा। आजाद भारत की पहली लिंचिंग हुई थी 1948 में, जब गांधी जी की हत्या के बाद कथित गांधीवादियों ने महाराष्ट्र में चित पावन ब्राह्मणों को ढूंढ ढूंढ कर मारा था। वो थी लिंचिंग 1948। 48 का उल्टा कीजिए चौरासी, यानी कि उन्नीस सौ चौरासी, जब इंदिरा गांधी की हत्या के बाद सिखों का सबसे बड़ा नरसंहार हुआ था, वो थी लिंचिंग। 1990 में कश्मीर में पंडितों का नरसंहार हुआ था, वो थी लिंचिंग। उन्नीस सौ बानवे में अयोध्या में विवादित ढांचा गिरा जाने के बाद कानपुर में हिंदुओं को ढूंढ ढूंढ कर मारा गया था, वो थी लिंचिंग। 2002 गोधरा में हिंदुओं से भरी पूरी ट्रेन जला दी गई थी, ट्रेन वाली लिंचिंग, वो थी लिंचिंग। देश को दहलाने वाली ये सारी लिंचिंग जानते हैं 2014 से पहले हुई, लेकिन Rahul Gandhi कहते हैं कि उन्होंने 2014 के बाद लिंचिंग का शब्द सुना। ये ट्वीट आप पढ़िए, 2014 से पहले लिंचिंग शब्द सुनने में नहीं आता था, ये Rahul Gandhi ने ट्वीट किया। हम सवाल पूछ रहे हैं कि भाई लिंचिंग का जन्मदाता कौन, क्योंकि Rahul Gandhi के इतिहास के लिंचिंग इतिहास के लिंचिंग करने वाले इस बयान के बाद अब सियासी बवंडर उठ खड़ा हुआ है। BJP ने लिंचिंग की लिस्ट जारी कर दी है। BJP ने लिंचिंग की लिस्ट जारी कर दिया है। अहमदाबाद उन्नीस सौ उनहत्तर, जलगांव उन्नीस सौ सत्तर, मुरादाबाद उन्नीस सौ अस्सी, नीली उन्नीस सौ तिरासी, भिवंडी उन्नीस सौ चौरासी, दिल्ली उन्नीस सौ चौरासी, अहमदाबाद उन्नीस सौ पचासी, भागलपुर उन्नीस सौ नवासी, हैदराबाद उन्नीस सौ नब्बे, कानपुर उन्नीस सौ बानवे, मुंबई उन्नीस सौ तिरानवे। सवाल लिंचिंग पर सियासी मोतियाबिंद को लेकर है। बंगाल में दुलाल कुमार, त्रिलोचन मैत्रो, इसके अलावा धर्मराज हजराओ, या महाराष्ट्र में दो साधुओं की लिंचिंग हो या केरल में हिंदुवादियों के आए दिन होने वाली लिंचिंग हो, उस पर चुप्पी सवाल खड़े करती है। जब यही सवाल मीडिया पूछता है तो क्या होता है, वो भी सुनिए।
ने एक ट्वीट किया है थोड़ी देर पहले लिंचिंग को लेकर, लिंचिंग पर लेकर मंत्री कह रहे हैं कि 84 में सबसे पहले लिंचिंग हुई थी।
Thank you भैया। आप भैया मैंने आपको बोला, मैंने आपको बोला ना, मैंने आपको बोला, देखिए सरकार की दलाली मत करो, डाइवर्जन डाइवर्ट मत करो।
ने एक ट्वीट किया है थोड़ी देर पहले लिंचिंग को लेकर, लिंचिंग पर लेकर
Thank you भैया। आप भैया मैंने आपको बोला, मैंने आपको बोला ना, मैंने आपको बोला, देखिए सरकार की दलाली मत करो, डाइवर्जन डाइवर्ट मत करो।
मंत्री कह रहे हैं कि 84 में सबसे पहले लिंचिंग हुई थी। ने एक ट्वीट किया है थोड़ी देर पहले लिंचिंग को लेकर, लिंचिंग पर लेकर
Thank you भैया। आप भैया मैंने आपको बोला, मैंने आपको बोला ना, मैंने आपको बोला, देखिए सरकार की दलाली मत करो।
मंत्री कह रहे हैं कि 84 में सबसे पहले लिंचिंग हुई थी।
गौरव भाटिया और Syed Asim Waqar और कांग्रेस पार्टी से रोहन गुप्ता पक्ष रखेंगे। पहले गौरव भाटिया मैं आपसे शुरू कर रहा हूं और Syed Asim Waqar आपको नजर आ रहे हैं, शिरोमणि अकाली दल से भी मेरे साथ मेहमान होंगे। गौरव भाटिया, 2014 से पहले लिंचिंग नहीं सुना, लिंचिंग का इंट्रोडक्शन आप लोगों ने कराया देश को। गौरव भाटिया, दो साधुओं की लिंचिंग हो या केरल में हिंदुवादियों के आए दिन होने वाली लिंचिंग हो, उस पर चुप्पी सवाल खड़े करती है। जब यही सवाल मीडिया पूछता है तो गौरव भाटिया, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है?
थैंक यू भैया। आप भैया मैंने आपको बोला, मैंने आपको बोला, देखिए सरकार की दलाली मत करो।
ये इधर।
गौरव भाटिया, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? मेरे ख्याल से आप यूट्यूब पर लाइव देख रहे हैं, आप लाइव कनेक्टेड है इस समय। गौरव, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? चलिए गौरव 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 से बात करेंगे, लेकिन Syed Asim Waqar, 2014 से पहले लिंचिंग नहीं सुना?
पहले तो एक लाइन और बोल दूं आपके लिए, आप आप पत्रकार हैं, खुद ही में अपने में आप एक तरमीम कर लीजिएगा, बदलाव। आप ये भूल गए कि उन्नीस सौ बानवे में महाराष्ट्र में बॉम्बे में मुसलमानों को गाड़ी में जिंदा जलाया गया, ये भी लिंचिंग थी। आपने सिर्फ हिंदुओं का जिक्र किया।
तो 14 से पहले की, ठीक है
आप ये भूल गए कि एहसान जाफरी नाम के एक सांसद को, एहसान जाफरी नाम के एक सांसद को हजारों की भीड़ ने आकर घर में जला दिया, मार दिया, और वो उस वक्त के मुख्यमंत्री को फोन करते रह गए।
जी,
आपने ये भी नहीं बताया कि बेस्ट बेकरी कांड में हजारों आदमियों का झुंड, नरभक्षी झुंड आकर उन्होंने बेकरी में लोगों को बंद करके जिंदा आग लगा दी। आपने ये भी नहीं बताया कि गोधरा में जब ये आप जिक्र कर रहे थे तो आपने नहीं बताया कि नरोड़ा पाटिया में एक मस्जिद के पीछे एक गड्ढे में बाबू बजरंगी और उसके साथियों ने 80 के करीब औरतों बच्चों को एक गड्ढे में डाल के उन पर डीजल डाल के आग लगा दी। आप पत्रकार हैं, आपको सच्चाई बयान करना चाहिए, धर्म नहीं देखना चाहिए।
अच्छा, मैं एक बोल सकता हूं बीच में?
यह आपको मैंने बताया, अगर मैं आपकी जगह पत्रकारिता कर रहा होता तो सब बताता।
मैं बता देता हूं आपको, मैं बता देता हूं अभी आपको।
दूसरी बात, Rahul Gandhi पे एक बात बोल दूं,
1948 में 1948 में जब 10 लाख लोगों का कत्लेआम हुआ, सिर्फ हिंदुओं का नहीं हुआ था सर।
Rahul Gandhi पे एक बात बोल दूं, Rahul Gandhi
जब 1948 में जब आजाद भारत, हाँ, तो उसमें नहीं, मेरे को क्यों बुरा लगेगा?
सर बोलूं अब बुरा लग गया होगा आपको, सुनिए सर, बुरा सुनिए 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 सर, देखिए बुरा मत मानिए, मैं बताऊं आपसे, मैंने इसलिए बोला, सुनिए, मैंने देखिए मेरी आपकी जाती बहस नहीं है सर, आपकी प्रॉब्लम जानते हैं क्या है?
जी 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 जी, धर्म नहीं देखा था मैंने लिंचिंग का। खैर चलिए छोड़िए, मुझे तो अच्छा लगा आपने बता दिया कि 14 से पहले भी लिंचिंग हुई। ये तो आप नहीं नहीं बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है Syed Asim Waqar, 14 से पहले, 14 से पहले, 14 से पहले लिंचिंग हुई थी मतलब, ठीक है।
आपकी प्रॉब्लम यह है कि आप, आप गलती भी करेंगे बोलने भी नहीं देंगे।
गौरव आ रहा हूं, Syed Asim Waqar आप कंप्लीट कर लीजिए।
सुनिए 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 सर, सुनिए सर, मैंने एक कांग्रेसी से एक बार एक बात पूछी।
हाँ हाँ सुन रहा हूं, सुन रहा हूं।
देखिए Rahul Gandhi ने यह बात कही, एक साहब ने भी मुझसे आपसे पहले ही पूछा कि Rahul Gandhi कह रहे हैं कि लिंचिंग 2014 के बाद सुना। छोटे बच्चे हैं अभी, उनको अकल नहीं है, बहुत छोटे हैं, उनको तो किसी ने बताया होगा लिंचिंग के बारे में।
मैंने एक कांग्रेसी से पूछा, मैंने कहा जब 2014 का चुनाव आया तो तुम लोग ये कह रहे थे कि लाशों का सौदागर, खून की दलाली, किसको कह रहे थे? कहने लगे सबको पता है, मोदी जी के बारे में कह रहे थे। मैंने कहा आपकी सोनिया जी जो आपकी अध्यक्ष थी, उन्होंने कहा, Rahul Gandhi ने कहा खून की दलाली, लाशों का सौदागर, क्यों कहा? कहने लगे कि वो जो गोधरा कांड हुआ। तो मैंने कहा आपके पास सबूत होंगे तभी आपने कहा। कहले हाँ बिल्कुल, इसीलिए कहा, हमने पक्के सबूत थे। कहने लगे जी हमने जेल क्यों नहीं भेजा आपने? आप रैलियों में आकर खून की दलाली, लाशों का सौदागर बताते हो, टेलीविजन पर आपके नेता बोलते हैं। आप सरकार में रहे हैं 2002 के बाद से, 10 साल सरकार में रहे हैं कांग्रेस वाले, एक को भी जेल नहीं भेजा। और अगर सही से कार्रवाई की होती तो आज जो लोग सत्ता में है वो न जाने कहां होते। देखिए, धोखा देने की कोशिश मत कीजिए। अभी आपको यह भी बताना पड़ेगा, चौरासी में जब सिखों का नरसंहार किया गया, हमारे सिख भाइयों को उनकी पगड़ियों में बांधकर जिंदा जलाया गया, उस वक्त चाहे वो Aman Chopra आपके रिश्तेदार हो, चाहे गौरव भाटिया के रिश्तेदार हो, चाहे Rahul Gandhi के रिश्तेदार हो, ये नरसंहार कर रहे थे। और सरदारों को बचा कौन रहा था?
अच्छा, अब एक काम करते हैं।
मुसलमान बचा रहे थे। मुसलमानों ने अपनी जानों पर खेलकर उनकी हिफाजत की है।
जी जी जी, मैं क्या बताना भूल गया, मैं बताता हूँ आपको।
आपको यह बताना भूल गए आप? क्यों नहीं बताया आपने यह बात?
अब मैं बताता हूँ आपको।
चौरासी में किसने बताया बचाया सिख भाइयों को?
अब एक काम करिए, एक काम करिए, एक काम करिए, आपको ये शिकायत थी, आपको ये शिकायत थी Syed Asim Waqar, एक मिनट अब आप रुक जाइए।
और अगर आपने फिर यह काम किया, सुनिए, अगर फिर यह काम किया तो फिर मुसलमान निकलेगा और फिर बचाएगा।
नहीं सईद आसिम वकार, आपको ये शिकायत थी कि मैंने 48 में चित पावन ब्राह्मणों की लिंचिंग की बात करी, मैंने गोधरा में जो ट्रेन जलाई गई, जो लिंचिंग हुई थी वहां पर छप्पन से ज्यादा हिंदू भाइयों को, आप मैंने मैंने उनकी बात करी। आपने मुझे दूसरी तरफ के नाम बता दिए, मैंने तो बोला वो लिंचिंग भी गलत। जब मैंने बात करी 10 लाख आजाद भारत जब दंगा हुआ था तो सब मारे गए थे, आजादी, ठीक है ना। मुझे आप बता सकते हैं, क्योंकि आपका एक चश्मा इसलिए उतारना जरूरी है। आप मुझे बताइए, अगर एक भी नाम आपको पता है हिंदू भाई की जो लिंचिंग हुई थी, एक भी नाम अगर आप मुझे आज बता सकते हैं, अगर आपको याद हो, आपको अभी 10 नाम आपने मुझे बता दिए मुसलमान भाइयों के जो कि गलत हुए, आप मुझे एक नाम बताइए किसी हिंदू भाई की किसकी लिंचिंग हुई।
चंद, चंदन गुप्ता, चंदन गुप्ता की हुई सर, चंदन गुप्ता की हुई, मेरे उत्तर प्रदेश में हुई।
उस चंदन गुप्ता, चंदन गुप्ता, चंदन गुप्ता की हुई, नहीं नहीं,
सुनिए सर, सु, सुनिए सर, सुनिए, सु, अरुण अरुण माहौर को मारा गया।
हाँ हाँ, रो, रोहन गुप्ता भी जुड़ गए, रोहन आ रहा हूं मैं भी, हाँ नहीं नहीं,
मैं दो बता दिया, आपने एक बताया। सुनिए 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 सर, मैं बता रहा हूं, देखिए ईमानदारी की बात, कभी भी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कत्ल करने वालों के साथ नहीं है।
रोहन आ रहा हूं।
कभी भी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, असद ओवैसी साहब कभी भी उन लोगों के साथ नहीं खड़े हैं जो कत्ल करते हैं। हम लोग मजलूमों के साथ हैं, आपको बताना होगा कि एक उड़ीसा में फादर थे, स्टैनली नाम था शायद, उनके पूरे परिवार को दारा सिंह नाम के एक आदमी ने उनकी गाड़ी में बंद करके जिंदा जला दिया, जिंदा जला दिया उनको।
अच्छा, जब पता नहीं मेरे को ये सारी बातें ये टीवी पर कहना अच्छा लगता है, लेकिन पंद्रह मिनट में इतने अमन पसंद है, पंद्रह मिनट पुलिस हटा लो क्या हाल होगा हिंदुओं का, ये भी बयान था। पंद्रह मिनट पुलिस हटा लो हिंदुओं का क्या बयान होगा, वो कौन सी लिंचिंग की तरफ इशारा कर रहे थे?
नहीं, अब आपको बता दें आपसे क्यों कहा गया।
तो नहीं नहीं, अब आप फिर बताइए ना, फिर वो क्या था?
सुनिए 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 सर, सुनिए।
फिर पंद्रह मिनट पुलिस हटा लो तब क्या होगी वो लिंचिंग के लिए?
अरे अरे मुझे बोलने तो दीजिए, आप ही बोलेंगे खाली अकेले, आप ही बोलेंगे खाली अकेले, मुझे तो बोलने दीजिए।
अब इतनी देर आप बोले ना, अब आप अब आप इतनी देर आप ही बोले ना, मैं भी बोलता हूं। पंद्रह मिनट पुलिस हटा लो क्या हाल होगा, नंबर एक।
अरे सुनिए तो सर, हाँ तो बोलने तो दीजिए, बोलने तो दीजिए, क्यों बोला गया?
हैदराबाद में आईएस के आतंकियों को पकड़ा गया था, उनको लीगल एड आप लोगों ने दी थी। हैदराबाद में मैं बताता हूं, आईएस के आतंकियों को पकड़ा गया था, कानूनी मदद दी थी आप लोगों ने, दी थी नहीं दी थी?
और बाद में छोड़ा भी गया था, बाद में पुलिस ने गलती मानी, बाद में पुलिस ने गलती मानी, पुलिस ने माफी मांगी और पुलिस ने छोड़ा भी।
दी थी नहीं दी थी? नहीं मानी थी कोई गलती। कौन सी गलती मानी थी? आईएस के आतंकी पकड़े गए थे, आईएस के आतंकी पकड़े गए थे, उनको कानूनी मदद दी थी। पंद्रह मिनट पुलिस हटा लो, पंद्रह मिनट पुलिस, नहीं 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 नहीं, बात आतंकियों की है, आप भी दिमाग में डाल लीजिए, बात आतंकवादियों की है, बात।
सिर्फ मुसलमानों से नफरत कर लीजिए AmanChopra साहब, और ये दिमाग में डाल लीजिएगा आप, या आपकी नफरत नोट हो रही है सब, कि जो आप नफरत फैला रहे हैं ना।